वेलकम टू हिंदी वोड़केड में आज डिसकस करते हैं एंटी ग्रिशन अफ अंडर रूट टेन एक्स हाउ तो सॉल्व दिस टाइप अफ कोस्टियम तो देखिए जब अंडर रूट की अंदर कोई फांक्सिन है तो नॉर्मली उसको एक्स स्क्वाइर मान लेते हैं तो टेन एक्स को मान लिया ती स्क्वाइर एड टेन एक्स इक्वल टू टी स्क्वाइर अब यहां से डी एक्स की वेलू निकालनी पड़ेगी यहां पर क्या है तो यह जागा सेख स्क्वाइर एक्स इक्स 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 यह value यहां रख देंगे 10x जगह रखेंगे t square तो सिर्फ तिबार आ जाएगा तो dx के place पर रखेंगे 2t dt upon 1 plus t की पावर 4 तो यह उपर हो गए 2t square upon 1 plus t की पावर 4 out dt अब यह अपने आप में एक question है इस type के question कैसे solve पर दें जो उपर 2t square लिखा है इसको ऐसे लिख देंगे t square plus t square एक जोड़ देंगे और एक minus कर देंगे क्योंकि नीचे 1 है तो LC हम break कर देंगे t k power 4 plus 1 और यहां भी लिख देंगे t k power 4 plus 1 अब 2 integration हो गए इसमें अब जब इस type का integration बन जाए t square plus 1 upon t k power 4 plus 1 उपर quadratic नीचे by quadratic तो t square से divide कर देते हैं अंसर हर में अंसर हर में t square से भाग दिया जाता है इसमें तो हर जब भाग देंगे t square से अब इसमें देंगे तो कट जाएगा 1 यहां हो जाएगा 1 upon t square इसी नीचे यह जाएगा t square plus जाएगा 1 upon t square e t plus ऐसी से में यहाँ पर 1 minus 1 upon t square divided by t square plus 1 upon t square यह बरा का बहुत important concept है इसे x square plus 1 upon x square लिखाएगा अगर इसमें दो घटा दिया और दो जोग दिया तो यहां से यहां तक बन जाता है x minus 1 upon x का all square plus 2 अगर इसको साथ लेंगे यह बन जाएगा x plus 1 upon x square और यह 2 अलग कर देंगे minus 2 यही concept यहाँ हो जोगा अब देखो उपर plus है तो नीचे minus वाला साथ में लिखा जाएगा 2 plus 2 और यहां उपर minus है तो नीचे plus वाला लिया जाएगा अथाथ में ऐसा क्यों करते हैं वो पता चल जाएगा अभी तो यह हो जाएगा 1 plus 1 upon t square dt upon अब यहां से यहां तक हो गया t minus 1 upon t का square plus 2 को लिख देंगे अंडर रूट 2 का square plus यह है 1 minus 1 upon t square dt यहां से यहां तक हो जाएगा t plus 1 upon t का square minus इस 2 को लिख देंगे अंडर रूट 2 का square लिख सकते हैं बिलकु लिख सकते हैं अब यह t minus 1 upon t है इसको मालने y और यह t plus 1 upon t है इसको मालने z अब देखो जब dy निकाल लेंगे यह t के respect में क्या हो जाएगा t का differentiation होता है 1 1 upon x का differentiation होता है minus 1 upon x square यह plus हो जाएगा 1 upon t square dt plus to dy इसलिए minus वाला साथ लिए ता ऊपर वाला बन जाएगा ऐसे यहां पर 1 यह था minus 1 upon t square dt equals to dz यहां लिखना d over dx of 1 upon x अगर लिखा है तो यह था minus 1 upon x square यह value put करतेंगे ओपर कितनी चीज़ तो dy हो जाएगी यहां से यहां तक यह उपर तो हो गया dy upon इसको y माना है तो y square प्लस under root 2 का square प्लस integration अब इसका देखो यह चीज़ है उपर बर गया dz नीचे क्या होगा dz square minus root 2 का square अब यहां खाली formula ही लगाना आए यहां क्योंसे लगेगा dx upon x square plus a square इसका होता है 1 upon a 10 inverse x upon a यहां क्योंसे लबाएंगे यह होता है dx upon x square minus a square वाल वाली form इसका formula होता है 1 upon 2a log of mod x minus a upon x plus a वाहने formula यहां यहां 1 upon a a की जागे root 2 10 inverse x upon a y upon root 2 plus dz upon this की जागे 1 upon 2 a a की जागे constant root 2 और यह हो जागा कितना log of mod x minus a यानी की z minus root 2 upon z plus root 2 अब रख देंगे value y और z की y की value कितनी है t minus 1 upon t 1 upon root 2 10 inverse y की value t minus 1 upon t upon under root 2 plus 1 upon 2 under root 2 अब z की value कितनी है plus वाली थी z plus 1 upon t minus root 2 upon z plus 1 upon t plus root 2 plus c अब t की value रख देंगे उपर 10x को t square माना था तो यहां से t की value रख जागी under root 10x अब जहाँ जहाँ t है वाली रख देंगे under root 10x so now it becomes 1 upon root 2 10 inverse tk प्लेस पर रख रखेंगे under root 10x रख देंगे बिल्कूल सही 1 upon t कितना हो जागा autumn कर्णमाट हो जाएगा upon under root 2 ऐसा ही कहेगा plus 1 upon root 2 root 2 log off यह यहां पर t की जागे under root 10x और यह 1 upon t कितना हो जाएगा plus under root cortex minus root 2 upon यह यह भी under root 10x plus under root cortex plus root 2 plus c that's it प्रूपल